नमस्कार, मैं हूं अमिताभ ओझा और आप देख रहे हैं News24 Bihar Jharkhand. पिछले 4 जून को सुल्तानगंज से खगड़िया के अगुवानी के बीच में बन रहा 1700 करोड़ रुपए की लागत का पुल ध्वस्त हो गया। तेरह महीना में यह पुल दूसरी बार ध्वस्त हुआ था और पूरा स्ट्रक्चर इसका नदी में समा गया था। रेत के किले की तरह यह पुल पूरी तरह ढह गया था। इसके बाद कई सवाल उठे थे। विभाग के तौर पे कहा गया था कि हमें इस बात की आशंका थी कि पुल ढहेगा, इसलिए काम बंद था, जबकि हकीकत है कि पुल का काम लगातार जारी था और इस तेईस अगस्त तेईस में में के बाद तेईस के लास्ट में उसका उद्घाटन भी होना था, इसलिए काम पूरी ज़ोर शोर से वो चल रहा था, काम बंद नहीं हुआ था। फिलहाल इस पर कई मामले हैं, सरकार ने जांच के आदेश दिए। कंपनी जो एसपी सिंगला कंपनी बना रही थी उसे शोकॉज भी किया गया है। पंद्रह दिनों में मलबा हटाने को कहा गया था, मलबा भी हटाने का काम शुरू हो चुका है, लेकिन कंपनी पर कोई एक्शन देती हुई सरकार अभी तक दिख नहीं रही है। यही नहीं, एसपी सिंगला सिर्फ अगुवानी पुल ही नहीं बना रही थी, बल्कि वो बिहार में अभी बन रहे करीब नौ बड़े प्रोजेक्ट में थी और करीब साढ़े नौ हज़ार के काम उनके उस कंपनी को मिला हुआ। आखिर ये एसपी सिंगला कंपनी किसकी है, आखिर सरकार में इसकी इतनी पैठ क्यों है? कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार तमाम जो इस तरह की योजनाएं थीं वो इसी कंपनी को दी हुई थी। जिस तकनीक से यह पुल बन रहा था, अगुवानी पुल बन रहा था, उसी तकनीक से पांच और ब्रिज बन रहे हैं गंगा पे। ये सारी कंपनी, सारा काम जो है इसी कंपनी को दिया हुआ था। कई मामले आ रहे थे, लेकिन इस बीच इस मामले में एक ट्विस्ट तब आता है जब पटना हाई कोर्ट में एक पीआईएल दाखिल होती है और पीआईएल दाखिल करने वाले होते हैं सुल्तानगंज से महागठबंधन के प्रत्याशी रहे Lalan Kumar, जो यूथ कांग्रेस के पूर्व प्रेसिडेंट भी हैं और AICC के मेंबर भी हैं। इस वक्त हमारे साथ ललन सिंह हैं, जिनकी पीआईएल का पे कोर्ट ने कड़ी कार्रवाई की है। अगली सुनवाई 21 जून को है और इस दौरान कंपनी को नोटिस दिया गया है, कंपनी के एमडी को वहां से उपस्थित होना है। और क्या कुछ कोर्ट ने कहा और क्या हकीकत थी, हम सीधे ललन कुमार से बात करते हैं। ललन जी, सबसे पहले तो ये बात है कि महागठबंधन की सरकार है, महागठबंधन में आप भी हैं और जिस तरीके से इस ब्रिज जब गिरा था उसके बाद से ही आप आवाज़ उठाएं, आप ने सीधे कंपनी पे अपने आरोप लगाए थे। आपको क्या लगा, चूँकि आप उस इलाके से आते हैं जहां पे ये पुल बन रहा था और ये पुल बनता तो निश्चित तौर पे खगड़िया का जो अगुवानी का इलाका है और सुल्तानगंज का इलाका है, इसकी तस्वीर बदलती।
निश्चित तौर से मैं सुल्तानगंज से अंतिम महागठबंधन का प्रत्याशी था और मैं सरकार में सम्मिलित हूँ। सरकार से कोई शिकायत नहीं है, चाहे यह सरकार चाहे पहले की पूर्ववर्त सरकार है। सरकार जो टेंडर निकाली थी, जो मानक पूरा हुआ था, उस मानक के आधार पे पिछली सरकार और ये सरकार ने कार्रवाई कार्य करने के लिए सिंगला कंपनी को दिया। मैं पहला मांग कर रहा हूँ कि सिंगला कंपनी की जांच हो, कि इसकी ड्राइंग किसने बनाया। मुजफ्फरपुर के एक लड़के के द्वारा ड्राइंग बनाया जा रहा है। वो एक कंपनी है, वो बिहार के एक सीनियर मोस्ट आईएएस अफसर के रिश्तेदार हैं। उनके ही अप्रूवल से नक्शा अप्रूव होता है, उनके ही अप्रूवल से बिल पेमेंट होता है। ये कार्यपालक अभियंता को निलंबित करके एक खाना पूर्ति किया गया है। इसमें बिहार राज्य पुल निगम के अफसर पर का कोई कार्रवाई करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये पीपीटी मोड में बन रहा था। ये जांच का विषय है और जितने माननीय उच्च न्यायालय ने जिन जितने मुद्दों को उठाया है कि वहाँ की मिट्टी कैसी थी, पानी का बहाव कैसा था, दो बार पुल गिरे हैं, साढ़े चार सौ में फर्स्ट ये प्रोजेक्ट दिया गया था, फिर इसको रिपीट किया गया और ये सत्रह सौ करोड़ रुपये का हुआ। तो ये जांच का विषय है कि इस कंपनी के द्वारा किन किन लोगों को ऑबलाइज किया गया, कौन कौन लोग इसमें हैं। इसलिए मैंने इसमें पीआईएल में मांगा है कि सिटिंग जज के निगरानी में इसकी जांच हो, क्योंकि बिहार के जनता की गाढ़ी कमाई कमाई का ये पैसा है। चूँकि मैं सुल्तानगंज से चुनाव लड़ता हूँ और एज ए सिविलियन मेरा एक नैतिक कर्तव्य होता है कि मैं जनता की वो आवाज़ उठाऊं, चाहे मैं सरकार में हूँ या नहीं हूँ। मेरा एक सामाजिक कर्तव्य बनता है कि जनता के न्याय के लिए संघर्ष करना। हमारे नेता राहुल गांधी ने संघर्ष करने के लिए सिखाया है, वह मैं संघर्ष कर रहा हूँ।
लेकिन यहाँ पे जिन अधिकारियों पे आप आरोप लगा रहे हैं, जो लोग इस कंपनी को आज बिहार में एक स्थापित कर चुके हैं, लगातार सारे टेंडर, इस इस कंपनी के बारे में ये भी सामने आया है कि कम बिड पे ये पहले बिड करती है, टेंडर दिया जाता है और बाद में वही रकम जो है वो सौ गुना से ज़्यादा बढ़ जाती है। तो निश्चित तौर पे इसमें जो नेक्सस में आईएएस अधिकारी भी शामिल हैं, विभागीय अधिकारी भी शामिल हैं और आपने एक एक आईएएस अधिकारी का जिक्र भी किया, तो इस पूरे नेक्सस को किस रूप में देखते हैं?
नहीं, ये बहुत बड़ा एक सिंडिकेट है। वो आईएएस अफसर काफ़ी विवादों में रहे हैं। इससे भी पहले एक विवाद में थे, एयरपोर्ट की कोई घटना घटी थी तो उसमें विवाद में आए थे। आईएएस अधिकारी विवाद में हैं, उनका इंटरफेरेंस है। किस परिस्थिति में उस पर जांच नहीं करना चाह रही है कि कन्या अभियंता और एग्जीक्यूटिव इंजीनियर को नहीं करके कार्रवाई पूरी कर रही है। जांच होनी चाहिए, दूध का दूध पानी का पानी हो और बिहार की जनता न्याय चाहती है इस सुशासन की सरकार से और आदरणीय यूथ के बिहार के आइकॉन तेजस्वी यादव से न्याय चाहती है, क्योंकि ये जनता का पैसा है और वैसे अफसर को पनिशमेंट होना चाहिए, ना कि छोटे कर्मचारियों को निलंबित करके कार्रवाई होनी चाहिए।
नहीं, मामला इसलिए भी गंभीर हो जाता है कि करीब 9000 करोड़ की जो योजनाएं हैं, जो ब्रिज बन रहे हैं, उनका उसका टेंडर उसी कंपनी के पास है, जिस कंपनी का जिस कंपनी ने वहाँ अगुवानी में ब्रिज बनाया था। और सिर्फ उसी फार्मूले के तहत पटना में जेपी गंगा सेतु जेपी गंगा सेतु के नज़दीक जो पुल बन रही है, महात्मा गांधी सेतु के पुल के नज़दीक जो ब्रिज बन रहा है वो है, ये सिमरिया घाट पुल बन रहा है। तो क्या नहीं लगता कि पूरे जो जो भी जहाँ भी इसका ये कंपनी काम करी सबकी जांच होनी चाहिए।
सबकी जांच होनी चाहिए। इसका मेन मुद्दा है कि सिंगला कंस्ट्रक्शन कंपनी ने जितने पुल यहाँ बिहार में बनाए हैं, सारे पुल में दरार आया है और सारे पुल पे कवरेज किया गया है। उसको जैक उसको जैकेट कहते हैं, पुल जैकेट लगाया गया है। तो क्या प्रिंसिपल सेक्रेटरी या पुल निगम के एमडी ने ये नहीं देखा कि जितने पुल बनाए गए हैं उस पर जैकेट तुरंत क्यों लगाया गया? जैकेट तब लगाया जाता है जब जब पुल का काफ़ी पुराना हो जाता है, चालीस साल पचास साल के पुल हो जाते हैं। चाहे आप मुंगेर का पुल देखें, चाहे सिमरिया पुल, और सब पुल को विजिट करके देखें, छः महीने के बाद ही उस पर जैकेट लगाया, यानी सामग्री का उपयोग गलत किया गया है, यूज़ नहीं किया गया। इसलिए माननीय उच्च न्यायालय ने, जस्टिस पूर्णेंदु सिंह ने उस बिल की भी प्रति मांगी है जिसको जीएसटी पे करके, क्योंकि इन लोगों ने सामान मंगाया ही नहीं, घटिया सामान का उपयोग किया है, दो नंबर सामान का, तो जीएसटी वाला बिल होगा नहीं। तो पूरी आप जांच कर सकते हैं, पूरी टीम इनके पंजाब से उठकर यहाँ के कंस्ट्रक्शन कंपनी में फर्जी बिल, फर्जी कागज़ बनाने में लगे हुए हैं। लेकिन माननीय उच्च न्यायालय सशक्त है और जनता को न्याय मिलेगा। आने वाली तारीख में इंतजार हम लोग कर रहे हैं।
News24 की टीम भी अगुवानी में जहाँ पुल गिरा था वहाँ पे गए थे। वहाँ ग्रामीणों की शिकायत थी कि जो रेत का इस्तेमाल किया गया, लोकल रेत का इस्तेमाल किया गया, सफ़ेद रेत का इस्तेमाल किया गया, जो पुल टूटने का एक बड़ा वजह था। वहाँ पे एक सुपरवाइज़र जो वहाँ पे होते हैं उनके बारे में भी कहा गया कि वो लोगों को साइड पे नहीं जाने देते थे, जो लोग वहाँ जाते थे उन्हें मना करते थे, उसके खिलाफ भी आज तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है। आप भी लोकल हैं, आपके आपको भी उनके बारे में शिकायतें मिलती होंगी।
निश्चित तौर से शिकायतें मिलती है, मैंने पत्र लिखा भी है। और सबसे मज़े की तो बात है, जिस किसानों के का ज़मीन था उसके ऊपर से जो पुल गया है उनको मुआवजा नहीं मिला है। मुआवजा के लिए जब आंदोलन हुआ है तो वहाँ के लोकल पुलिस के द्वारा उन पर अत्याचार किया गया। राष्ट्रीय जनता दल के हजारों कार्यकर्ता के, के पीछे जाली एफआईआर हुआ, उसकी पुष्टि आप सुल्तानगंज थाना से कर सकते हैं। वहाँ का आरजेडी का प्रखंड अध्यक्ष है मिराज आलम, उस पर फर्जी मुकदमा हुआ, बेचारा मुकदमा लड़ रहा है और इन लोगों ने पैसे नहीं दिए। पैसे के बल पर इन लोगों ने थाना वालों से पीट कर उस पर जबरदस्ती कार्य करने का काम किया। वो भी दंडित होने चाहिए और जिस एसपी ने जबरदस्ती कार्य करवाया उस एसपी पे भी कार्रवाई होनी चाहिए।
तो आपको लगता है कि इस प्रकरण के अगर कोर्ट पूरी तरह मॉनिटरिंग करता है तो बिहार में चल रहे एक बड़े सिंडिकेट का खुलासा होगा?
निश्चित तौर से इसी सिंडिकेट का नहीं खुलासा होगा, जब उस आईएएस अधिकारी पे कार्रवाई होगी तो और भी सिंडिकेट का खुलासा होगा। इंतजार कीजिए, इस, इस हाईकोर्ट के निर्णय का इंतजार कीजिए। माननीय उच्च न्यायालय पर हमें और पूरे बिहार की जनता को विश्वास है और निश्चित तौर से जनता को न्याय दिलवाएगी।
बिल्कुल, अगुवानी पुल हादसा ऐसा था जिसने पूरे देश ही नहीं दुनिया के लोगों को अचंभित कर दिया था, जब 1700 करोड़ की लागत से बनने वाली पुल दो बार गिर जाती है। फिलहाल इस पूरे मामले में अब मामला पहुंच गया है पटना हाई कोर्ट के पास, जहां पे 21 जून को कंपनी के एमडी को, एसपी सिंगला के एमडी को शामिल उपस्थित होना है, डॉक्यूमेंट्स के साथ उपस्थित होना है। और उसके बाद जैसा कि जो पिटिशनर है हमारे साथ हैं, इन्होंने साफ तौर पे कहा है कि इससे एक बड़ा ही रिकॉर्ड का खुलासा होगा और साथ में एक सिंडिकेट जो चल रहा है अधिकारियों की, कंपनी की।